हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel Desi Profit Talks. और आज हम बात करने वाले हैं कि अगर आप 2 लाख का पर्सनल लोन ले रहे हो 2 सालों के लिए ICICI Bank से, तो कैसे आप उसका ये Monthly EMI कैलकुलेट कर सकते हो, क्या Interest rate चल रहा है इस समय ICICI Bank पर पर्सनल लोन का, और क्या क्या एलिजिबिलिटीज चाहिए और क्या क्या Documents रिक्वायर होंगे, तो इन सब की बात करेंगे हम इस वीडियो में। तो अभी तक अगर हमारे आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले गया मैं इस वाली साइट पर, देसी loan all banks loan offer पे। इस पे आपको सारे बैंक के इंपॉर्टेंट लिंक्स मिल जाएंगे, सारे ऑफर्स मिल जाएंगे, जो जो इंपॉर्टेंट ऑफर्स चल रहे होंगे सारे बैंकों के, home loan, personal loan, car loan से रिलेटेड। तो जैसे आप मुझे जाना है ICICI Bank Personal loan में, तो मैं इस लिंक पे गया। इस पर जाने के बाद आप यहाँ से देखिए आपको सारे इंपॉर्टेंट लिंक्स मिल जाएंगे। आपको अप्लाई करना है पर्सनल लोन के लिए तो यहाँ से कर सकते हो। ICICI Bank personal loan interest rate जानना है, गेट इजी और इंस्टेंट लोन करना है, इंटरनेट बैंकिंग पे जाना है, यहाँ से इसे ईएमआई कैलकुलेटर करना है और बैंक Interest rate जानना है और एलिजिबिलिटीज़ क्या हैं, Documents क्या रिक्वायर होंगे, तो इन सब के लिंक्स इंपॉर्टेंट आपको यहाँ से मिल जाएंगे। तो इस साइट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, एक बार यहाँ से चेकआउट करना मत भूलिएगा। यहाँ आपको आपको सारे बैंकों से होम लोन, पर्सनल लोन और कार लोन से रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट लिंक्स मिल जाएंगे। तो अब हम लोग चलते हैं सबसे पहले बेस्ट ईएमआई कैलकुलेटर पर। इसका लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, इसको भी एक बार चेकआउट करना मत भूलिएगा। यहाँ से आप car loan, personal loan, home loan, अपने किसी भी होम लोन का Monthly EMI आप यहाँ से चेक कर सकते हो। तो जैसे मुझे चेक करना है पर्सनल लोन का, तो मैंने पर्सनल लोन लिया, उसके बाद मैंने यहाँ डाला दो लाख, दो लाख डाला। अब Interest rate, अब Interest rate देखना पड़ेगा ICICI Bank में पर्सनल लोन का Interest rate की स्टार्टिंग कहाँ से हो रही है। तो ये देखिए जो Interest rate चल रहा है ICICI Bank में वो चल रहा है ten point two five percent से स्टार्टिंग हो रही है, तो हमने यही ले लिया मान लीजिए। तो यहाँ पे हमने डाल लिया ten point two five percent और मुझे लेना 2 सालों के लिए। तो अब यहाँ से देखिए आपका निकल के आ गया होगा Monthly EMI. तो जो Monthly EMI आपका बन रहा है वो बन रहा है नौ हज़ार पाँच सौ बावन रुपये। टोटल इंटरेस्ट जो पेबल करना पड़ेगा वो करना पड़ेगा आपको बाईस हज़ार पचास रुपये, और टोटल पेमेंट जो आपको बैंक को करनी होगी वापस तो वो करनी होगी दो लाख बाईस हज़ार पचास हज़ार पचास रुपये। तो यहाँ से आप ब्रेकअप ऑफ टोटल पेमेंट देख सकते हो। प्रिंसिपल लोन अमाउंट जो है वो आपका नाइन्टी पॉइंट वन परसेंट है और टोटल इंटरेस्ट आपका नाइन पॉइंट नाइन परसेंट है। ऐसे ही आप पूरा ग्राफ के माध्यम से आप देख सकते हो डिटेल में। यहाँ से अपने हर ईयरली वाइज, मंथली वाइज आप चेक कर सकते हो। ईयरली वाइज जैसे 2022 में आपका अप्रैल महीने से मान लीजिए आपकी ईएमआई चालू हो गई, तो उसका जो प्रिंसिपल बनेगा अप्रैल महीने का वो बनेगा सात हज़ार पाँच सौ तैंतालीस, इंटरेस्ट बनेगा सत्रह सौ आठ रुपये और टोटल पेमेंट जो आपको बैंक को करनी होगी करनी होगी नौ हज़ार दो सौ बावन रुपये। ये आपकी अप्रैल महीने की ईएमआई हो गई, जो आपके बैलेंस से आपका प्रिंसिपल अमाउंट यहाँ से लेस हो जाएगा। ऐसे ही आप मई महीने का देख सकते हो, आपका प्रिंसिपल क्या बनेगा, इंटरेस्ट क्या बनेगा और टोटल पेमेंट क्या बनेगी।
और इस साल पूरा जो आपको पेमेंट करनी होगी करनी होगी सत्तर हज़ार दो सौ साठ, इंटरेस्ट देना पड़ेगा तेरह हज़ार आठ और टोटल पेमेंट जो आपको करनी होगी वो करनी होगी तिरासी हज़ार दो सौ अड़सठ रुपये। तो ऐसे ही आप यहाँ हर साल का मंथली वाइज का चेक कर सकते हो और प्रिंट भी चाहो तो यहाँ से निकाल सकते हो। तो इस साइट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, एक बार यहाँ से चेकआउट करना मत भूलिएगा। अब हम लोग जैसे पर्सनल लोन का 2 लाख का है, अब हम टेन्योर इसको कम कर देते हैं एक साल का। तो अब आप देख लीजिएगा आपका लोन ईएमआई है जो हर महीने का बढ़ गया है, जो हो गया सत्रह हज़ार छः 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 सौ छः रुपये और टोटल इंटरेस्ट जो पेबल करना होगा करना होगा सिर्फ ग्यारह हज़ार दो सौ सतहत्तर। टोटल पेमेंट जो आपको करनी होगी वो करनी होगी दो लाख ग्यारह हज़ार दो सौ सतहत्तर। अब यहाँ से प्रिंसिपल लोन अमाउंट देख लिया एक बार नाइन्टी फोर पॉइंट सेवन हो गया, वहीं टोटल इंटरेस्ट आपका सिर्फ फाइव पॉइंट थ्री रह गया। ऐसे ही आप देखिए यहाँ पे देख सकते हो ईयरली और मंथली वाइज, तो आपका ईयर कम करने से आपका देखिए लोन ईएमआई थोड़ा बढ़ गया, लेकिन आपका इंटरेस्ट बिल्कुल आधा हो जाएगा। तो इससे आप यहाँ से किसी भी home loan, personal loan, car loan का Monthly EMI यहाँ से चेक कर सकते हो। अब आइए हम लोग देख लेते हैं क्या क्या एलिजिबिलिटीज़ और क्या क्या Documents रिक्वायर चाहिए और कुछ टॉप बैंक से कंपैरिजन भी देख लेते हैं ICICI bank personal loan का। तो जो Interest rate चल रहा है वो चल रहा है टेन पॉइंट टू फाइव से स्टार्टिंग है। वहीं लोन अमाउंट आप यहाँ से पचास हज़ार से पच्चीस लाख तक का पर्सनल लोन ले सकते हो। प्रोसेसिंग फ़ीस जो है आपकी ढाई परसेंट लगेगी आपके लोन अमाउंट का। टेन्योर जो है वो आपका एक से छः साल के बीच में मिल जाएगा और मिनिमम मंथली सैलरी आपकी तीस हज़ार रुपये होनी चाहिए पर्सनल लोन लेने के लिए। उसके बाद Interest rate देख लीजिए, यहाँ पे फॉर एन आर आईज़ के लिए भी Interest rate मिल रहा है तो फिफ्टीन पॉइंट फोर नाइन परसेंट से स्टार्टिंग है। अब यहाँ से कंपैरिजन कर लेते हैं कुछ अदर बैंक से, जैसे ICICI Bank में टेन पॉइंट टू फाइव से स्टार्टिंग है, एच डी एफ सी में भी ten point two five to twenty one percent तक गया हुआ है। उसके बाद एस बी आई में nine point six zero to thirteen point eight five है, पी एन बी में आपका seven point nine zero to fourteen point five zero है। वहीं एक्सिस बैंक भी ten point two five, Kotak Mahindra bank भी टेन पॉइंट टू फाइव पे आपको पर्सनल लोन पर Interest rate प्रोवाइड कर रहा है। IndusInd bank ten point four nine percent, I D F C first bank ten point four nine to twenty three percent, Bajaj finance thirteen percent से स्टार्टिंग है, वहीं टाटा कैपिटल की टेन पॉइंट नाइन नाइन परसेंट से स्टार्टिंग है। तो यहाँ से जो मिनिमम है ten point two five percent जो मिनिमम चल रहा है इस समय चल रहा है पी एन बी बैंक में seven point nine zero percent according to your CIBIL score. अगर आपका सिविल स्कोर सेवन फिफ्टी के ऊपर है तो आपको P N B bank six seven point nine zero percent पर दे, दे, दे देगी और अगर आपका कहीं सिविल स्कोर कहीं सिक्स हंड्रेड या उससे नीचे है तो आपको फोर्टीन पॉइंट फाइव जीरो तक का Interest rate देना पड़ सकता है। तो ऐसे ही सबसे लोएस्ट जो चल रहा है वो चल रहा है पी एन बी बैंक में इस समय। उसके बाद अब देख लेते हैं क्या क्या प्रोसेसिंग फ़ीस और चार्जेस लग रहे हैं आपके। तो प्रोसेसिंग फ़ीस जो है आपकी ढाई परसेंट लगेगी आपके लोन अमाउंट का, प्लस जी एस टी लगेगी। प्री पेमेंट चार्जेस फाइव परसेंट लगेगा आपके प्रिंसिपल का, plus GST. Loan cancellation charges आपके तीन हज़ार रुपये प्लस जीएसटी। पेनल्टी चार्जेस होंगे जो ट्वेंटी फोर परसेंट से स्टार्टिंग होगी यहाँ पे।
ईएमआई बो, बोनस चार्जेस हैं जो चार सौ रुपये पर बोनस हैं। रीपेमेंट मोड स्वैप चार्जेस आपके यहाँ से पाँच सौ रुपये के, तो ये आपके प्रोसेसिंग फ़ीस और कुछ चार्जेस हैं। उसके बाद अब आइए देख लेते हैं types of ICICI bank personal loan कौन कौन से चल रहे हैं। तो यहाँ चल रहा है टॉप अप पर्सनल लोन, यहाँ पे आपको पचास हज़ार से पच्चीस लाख तक का लोन मिल सकता है। पर्सनल लोन बैलेंस ट्रांसफ़र यहाँ पे मिल रहा है, फ्रेशर फंडिंग मिल रहा है जहाँ से आपको डेढ़ लाख तक का लोन मिल सकता है। फ्लैक्सी कैश मिल रहा है, प्रोसेसिंग फीस यहाँ पे आपको उन्नीस सौ निन्यानवे रुपये की देनी पड़ेगी प्लस टैक्स। वही एनआरआई पर्सनल लोन जो है वो आपको दस लाख तक का यहाँ से एनआरआई लोन मिल सकता है। उसके बाद pre-approved पर्सनल लोन आपको यहाँ से पचास लाख तक का मिल सकता है एक से पाँच साल के बीच में। उसके बाद प्री क्वालिफाइड लोन है आपका। अब देख लेते हैं क्या क्या एलिजिबिलिटीज़ चाहिए ICICI bank personal loan के लिए। तो फॉर सैलरीड इंडिविजुअल के लिए जो आपकी एज होनी चाहिए वो होनी चाहिए तेईस साल से अट्ठावन साल। मिनिमम मंथली इनकम आपकी तीस हज़ार रुपये होनी चाहिए। टोटल वर्क एक्सपीरियंस आपको दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। वहीं total year in current residence, मतलब आप जिस जगह पे रह रहे हो करंट रेजिडेंट पे कम से कम एक साल से वहाँ रह रहे हो, तो ये यहाँ पे Eligibility ज़रूरी है। और सेल्फ एम्प्लॉयड के लिए देख लेते हैं तो एज जो सेल्फ एम्प्लॉयड इंडिविजुअल्स के लिए चाहिए वो चाहिए तेईस साल से पैंसठ साल के बीच में। फॉर डॉक्टर्स के लिए चाहिए पच्चीस साल से पैंसठ साल के बीच में। अब यहाँ से देखते हैं मिनिमम टर्नओवर जो आपका फॉर प्रोफेशनल्स के लिए होना चाहिए वो होना चाहिए पंद्रह लाख का, और फॉर नॉन प्रोफेशनल के लिए चालीस लाख तक का। अब देख लेते हैं minimum profit after tax for self employed को जो प्रॉफिट होना चाहिए वो दो लाख रुपए तक का होना चाहिए टैक्स को हटा के, और फॉर नॉन प्रोफेशनल्स को एक लाख रुपए का कम से कम प्रॉफिट होना चाहिए। उसके बाद बिजनेस स्टेबिलिटी है फॉर डॉक्टर्स के लिए एटलीस्ट थ्री इयर्स तक होना चाहिए। उसके बाद फॉर करंट बिजनेस आपका जो कर रहे हो तो उनके लिए पाँच साल का यहाँ पे बिजनेस स्टेबिलिटी ज़रूरी है। तो ये अब आपके देख लेते हैं क्या क्या Documents रिक्वायर होंगे। तो फॉर सैलरीड इंडिविजुअल्स के लिए आईडी प्रूफ के लिए आप ड्राइविंग लाइसेंस दे सकते हो, passport, PAN card, voter ID card. Address proof के लिए आप पासपोर्ट दे सकते हो, कोई भी टेलीफोन इलेक्ट्रिसिटी बिल दे सकते हो, दो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ यहाँ पे आपको देनी पड़ेंगी। उसके बाद bank statement for last three month देना पड़ेगा। उसके बाद salary slip for last three month ये भी आपको यहाँ से देना पड़ेगा। अब देख लेते हैं फॉर सेल्फ एम्प्लॉयड के लिए क्या क्या Documents रिक्वायर होंगे। तो चाहिए के वाई सी Documents, आप पे ID proof, address proof, date of birth यहाँ पे आपको देनी पड़ेगी। फिर रेजिडेंस प्रूफ के लिए आप पासपोर्ट दे सकते हो और कोई भी बिल दे सकते हो आप, टेलीफोन या इलेक्ट्रिसिटी बिल। इनकम प्रूफ दे देना होगा आपको, प्रूफ ऑफ ऑफिस एड्रेस देना होगा। उसके बाद bank statement for last six month की आपको यहाँ पे देनी पड़ेगी। रेजिडेंस प्रूफ और ऑफिस ओनरशिप प्रूफ आपको देना पड़ेगा। आप जिस भी कंपनी को चला रहे हो, कोई भी ऑफिस है आपका, तो वो ऑफिस ओनरशिप प्रूफ आपको देना पड़ेगा और प्लस रेजिडेंस प्रूफ देना पड़ेगा। ऊपर आप ऊपर से देना पड़ेगा proof of continuity of business, यहाँ पे आपको ये दिखाने पड़ेंगे। तो ये इंपॉर्टेंट Documents हो गए जो आपको दिखाने पड़ेंगे।
तो ये रहा आज के वीडियो में हमारा, हमने डिस्कस किया ICICI Bank में पर्सनल लोन में क्या क्या Interest rate चल रहा है, क्या Eligibility चाहिए, क्या Documents रिक्वायर होने चाहिए आपके, और कुछ टॉप बैंक से पर्सनल लोन देख लिए। और इस इस साइट पर विजिट करना मत भूलिएगा, यहाँ पे आपको सारे बैंकों के इंपॉर्टेंट लिंक्स यहाँ से मिल जाएंगे। तो इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और अगर आपको ईएमआई कैलकुलेट करना है तो बेस्ट ईएमआई कैलकुलेटर से car loan, personal loan, home loan किसी का भी आप यहाँ से Monthly EMI calculate कर सकते हो। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।